एक बार नारद मुनि श्री हरि नारायण के पास में जाते हैं। श्री हरि नारायण बोलते हैं, कहिए नारद जी, किस कारण से आपको आना हुआ? इस पर देवर्षि नारद बोलते हैं कि हे प्रभु, आप तो कण कण व्यापी है, आप सब जानते हैं, फिर यह मेरे से क्यों पूछ रहे हैं? इस पर श्री हरि नारायण मुस्कुराते हुए बोले, आप अपने मुंह से बता दीजिए नारद जी कि आपको क्या जानना है। इस पर नारद मुनि कहते हैं, हे प्रभु, कल के कल्याण के लिए मुझे आपसे कुछ आठ महत्वपूर्ण बातें जानना है। कृपया आप मुझे बताइए कि वह कौन सा आठ महत्वपूर्ण बातें हैं जिससे मनुष्य अपने जीवन में उतार कर निर्धनता से बच सकता है। इस पर भगवान श्री हरि बोले, हे नारद, आपने बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा है और यह प्रश्न कलयुग के मनुष्यों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और यह बात मैं आपको एक कथा के माध्यम से बताना चाहता हूँ, जिससे आप जानकर कलयुग के हर मानव के पास में पहुँचा देना, ताकि कल के मनुष्य को निधन निर्धन होने की नौबत ना आए। साथ ही इस कहानी से आपको यह भी पता चलेगा कि एक भाई और बहन का रिश्ता कैसा होता है और गिरना कितना बुरी चीज़ है। इस पर नारद मुनि कहते हैं, हे प्रभु, आप मुझ पर कृपा करिए यह कहानी सुनाकर। तब भगवान विष्णु बोलते हैं कि किसी पुराने समय में एक व्यापारी होता था जिसका एक जुड़वा बच्चे हुए। सबसे पहले पुत्र हुआ और तब पुत्री हुई। उस पुत्र का नाम राहुल रखे और पुत्री का नाम चित्रा रखे। व्यापारी अच्छा खासा पैसा कमा लेता था और परिवार का भरण पोषण भी बहुत ही अच्छे से करता था। धीरे धीरे उसके दोनों बच्चे बड़े हो गए और नौजवान होते देखकर व्यापारी को लगा कि अब बच्चे की शादी कर देनी चाहिए। यह सोचकर व्यापारी एक नगर में गया। उस नगर के सेठ बहुत ही धनवान था और उसका एक पुत्र था। उस व्यापारी के उस नगर के सेठ के बेटे के साथ में अपनी बेटी का विवाह कर दिया। बेटी का विवाह बहुत धूमधाम से किया और उसके बाद वो अपनी गृहस्थी संभालने लगा। उसने सोचा कि अब एक बेटा बच गया है, अब इसका भी शादी कर देना चाहिए, लेकिन उसके लिए एक सुंदर और सुशील बहू चाहिए।
यही सोचते सोचते एक दिन व्यापारी बीमार पड़ गया और बीमार इतना पड़ा कि वह खाट से हिल भी नहीं सकता था। उसके पुत्र राहुल ने बहुत ज़्यादा वेदों से दिखलाया, दवा इलाज कराया, लेकिन फिर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। राहुल हैरान हो गया था और यह सोच रहा था कि अब पिताजी को मैं कहाँ दिखाऊं जिससे मेरे पिताजी ठीक हो जाए। राहुल यह बातें सोचकर परेशान था। एक दिन राहुल के पिता वह व्यापारी राहुल से बोले, हे पुत्र, तुमने अपने तरफ से तो कोई कसर नहीं छोड़ा मेरे इलाज में, लेकिन भगवान के आगे किसी का नहीं चलता। अब तो कोई फ़ायदा नहीं मेरे इलाज कराने से। अब तुम मुझे छोड़कर अपने करियर बनाओ और अपना विवाह कर लो। यह बात सुनकर राहुल दुखी मन से अपने मन में पिता से बोला, पिताजी अब मैं कर भी क्या सकता हूँ। राहुल ने अपने पिता के कमाए सभी धनों को उसके बीमारी में दवा के दौरान और इलाज के दौरान ख़त्म कर दिए थे। बचा खुचा थोड़ा सा धन ही बचा था। व्यापारी अपने दुखी जीवन को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान था और कष्ट कट रहा था। एक दिन व्यापारी का देहांत हो गया। बेटा राहुल ने अपने पिता का अंतिम संस्कार किया और फिर जो बचा धन था वो अपने पिता के अंतिम संस्कार में लगा दिया, जिससे राहुल के पास कुछ नहीं बचा। अब राहुल करे तो क्या करे, वो अपने घर तक भी बेच दिया था। राहुल अपने पिता के काम खत्म करके दूसरे गांव में निकल गया। वहां पर मेहनत मजदूरी करने लगा और एक लड़की से विवाह कर लिया जो बहुत ही गरीब खानदान की थी। उससे विवाह कर लिया और वह इस गांव में एक झोपड़ी बनाकर अपने पत्नी के साथ में रहने लगा। राहुल दिन भर मजदूरी करता और फिर अपने पत्नी को रात में पैसा लाकर देता, जिससे उसकी पत्नी घर चलाती। ऐसे ही करते कुछ दिन बीत गया। राहुल का भी एक बेटा और एक बेटी हुई। बेटे और बेटी को अच्छे संस्कार देने लगा और अब अच्छा खासा कमाने भी लगा, जिससे वो अपने पुत्र और पुत्री को अच्छे से पालन पोषण कर सके। परंतु उसके पास इतना ज़्यादा धन नहीं था कि इधर जब से चित्रा का विवाह हुआ था तब से अभी तक चित्रा अपने मायके नहीं आई थी। और अब तो उसको पता चला कि मेरा भाई गरीब हो गया है और पिताजी नहीं रहे, तो वो अपने भाई से नफरत करने लगी। भाई एक दिन सोचा, मेरी बहन चित्रा कैसी होगी, काश मेरे पास कुछ धन होता तो मैं बहन के पास से घूम आता।
और भगवान की कृपा देखो कि उसकी बहन चित्रा का बेटे का विवाह तय हो गया था और उसकी बहन चित्रा अपने भाई को निमंत्रण नहीं दिया था। दूसरों से राहुल को पता चला कि मेरे भांजे का विवाह है तो वह बहुत खुश हुआ और अपने पत्नी से आकर बोला कि मेरी बहन के घर में भांजे की शादी है, हम सब वहाँ पर चलेंगे। राहुल के पत्नी यह बात सुनकर बहुत खुश हुई और बच्चे भी बहुत खुश हुए। तभी राहुल के पत्नी के दिमाग में यह बात आया कि वह अपने पति से पूछ दी कि हम ननद के घर तो जाएंगे, परंतु क्या हमारी ननद ने हमें आमंत्रण किया है? इस पर राहुल बोला, आमंत्रण तो नहीं आया है, कहीं हो सकता है कि हमें गरीब देखकर वह आमंत्रण नहीं भेजी हो, जिससे हमारे भाई के पास पैसा ख़त्म ना हो जाए, या फिर मेरा भाई पैसे का इंतज़ाम कहाँ से करे, या यह भी तो हो सकता है कि कोई आमंत्रण लेकर आया हो और हम ना मिले हों। इस पर राहुल की पत्नी बोलती है, कुछ भी हो, मैं बिना आमंत्रण पत्र के नहीं जाऊंगी, आपको जाना है तो चले जाइए। इस पर राहुल अपने दोस्तों से कुछ पैसे उधार लेता है और बहन के लिए, बहनोई के लिए तथा भांजे भांजी के लिए कपड़े खरीद लेता है और बहन के घर चल देता है। बहन के घर दूर होने के कारण वह शाम को पहुंचता है और बहन के दरवाजे पर जाकर खड़ा हो जाता है और बहन को बाहर आने का इंतज़ार करने लगता है। थोड़े देर के बाद उनकी बहन के जेठानी बाहर आती है और देखती है कि चित्रा के भाई आया है। इस पर जाकर अंदर बोलती है, चित्रा दरवाजे पर तेरा भाई खड़ा है। इस पर चित्रा बोलती है, अच्छा मेरा भाई आया है, तो अब बताइए कि वह दिखता कैसा है और कपड़ा कैसा पहना है। इस पर उसकी जेठानी बोलती है, कपड़ा फटा पुराना है और दिखता भिखमंगे जैसा है। इस पर चित्रा गुस्से से लाल होकर सबसे नज़र छुपाते हुए घर से बाहर जाती है और भाई को अंदर लेकर आती है और घर के एक कोने में ले जाकर बोलती है, राहुल तुम बहुत गरीब हो और शकल भिखमंगे जैसा है, तुम मेरे घर आया क्यों? तुझे देख करके मेरे जेठ जेठानी देवरानी सभी मेरी मजाक उड़ाएंगे, इसलिए तुम्हें नहीं आना चाहिए था। दूसरी बात यह कि मैं तुम्हें कोई आमंत्रण पत्र भी नहीं दिया जिससे तुम चला आया। यह बातें सुनकर भाई बोलता है, बहन बहुत दिन हो गया था, तू तो भूल ही गई हो, लेकिन मैं नहीं भूला। मैं जैसे सुना कि मेरे भांजे का विवाह है, मैं भांजे के लिए और तुम्हारे लिए और जीजू के लिए नए कपड़े लाए हैं।
इसको रख लो। इस पर बहन बोलती है, ठीक है, लेकिन तुम इस कमरे से बाहर मत निकलना, इसी में बंद रहना। जब तक विवाह ख़त्म नहीं हो जाता तब तक तुम बाहर नहीं निकलोगे और टाइम पर मैं तुम्हें भोजन दे दिया करूँगी। और फिर जब रात होगा तब तुम पिछले दरवाजे से निकल कर चले जाना। भाई बोलता है, ठीक है बहन। और फिर वो अपने भाई को पिछले घर के एक कोने में बंद कर दिया और फिर शादी विवाह के कामों में इतना व्यस्त हो गई कि भाई का ध्यान ही नहीं रहा कि भाई खाएगा कि नहीं, भाई को मैंने बंद करके आया है। इस पर भगवान श्री हरि नारायण बोलते हैं, हे नारद, जब राहुल को भूख प्यास लगता है तो वह बेचैन हो उठता है और अपने बहन का खाना खाने का इंतज़ार करने लगता है। लेकिन बहन को ध्यान कहाँ और याद कहाँ कि मेरा भाई को दरवाजे में बंद करके आई हूँ। राहुल को दो दिन हो जाता है दरवाजे में बंद हुए और राहुल भूख प्यास से वह छटपटाने लगता है और उसे चक्कर आने लगता है। वह दरवाजे के पास में चिल्लाने लगता है, लेकिन दरवाज़ा कोई नहीं खोलता है। कुछ देर के बाद में दरवाजे से किसी की आने की आहट हुई तो राहुल चिल्लाने लगा और दरवाजे को जोर जोर से पीटने लगा। चित्रा की जेठानी दरवाजे को खोलती है और पूछती है, राहुल तुम इसमें बंद कैसे हुए? तुम्हें किसने बंद किया? इस पर राहुल कुछ नहीं बोलता है और सोचता है कि अगर मैं बता दूं तो मेरी बहन का बेइज्जती हो जाएगा, इसलिए राहुल कुछ नहीं बोला। जेठानी को दूसरी बार पूछने पर राहुल झूठ बोलते हुए कहा, दीदी मैं इस घर में आराम कर रहा था, किसी ने गलती से बाहर का कुंडी लगा दिया होगा। और यह कहते हुए राहुल पिछले दरवाजे से वह घर के बाहर घर के लिए चला जाता है। राहुल दो दिन का भूखा था, ठीक से रास्ता भी नहीं चला जाता था, लेकिन वह जैसे तैसे अपने घर चलने लगा। रास्ते में एक बगीचा आया और उस बगीचे में राहुल को चक्कर आने लगा, जिससे राहुल जमीन पर गिर गया। राहुल को जमीन पर गिरते ही एक वृद्ध माता उसके हाथों को पकड़ ली और अपने गोद में उसके सिर को लेकर पंखा करने लगी। कुछ देर के बाद राहुल को जब होश हुआ तो वह अपने आप को एक वृद्ध माता के गोद में पाया। इस पर राहुल बोला, हे माता, आप कौन हो? इस पर माता बोली, मैं एक दुखियारी हूँ और इस जंगल में रहती हूँ।
आप बताओ, आप कहाँ से आ रहे हो? इस पर राहुल बोला कि हे माता, मेरे बहन के घर भांजा का शादी था, इसलिए मैं अपने भांजे के शादी से आ रहा हूँ। इस पर वृद्ध माता बोली, बहन के घर से आ रहे हो तो क्या खाया, और तुम्हारी बहन ने तुम्हारे लिए और पत्नी के लिए और बच्चे के लिए क्या दिया? इस पर राहुल अपने सिर को नीचे झुकाए खड़े रहता है और कुछ नहीं बोलता है। वृद्ध माता दूसरी बार पूछती है। इस पर राहुल ने सभी सच्चाई बता दिया। वृद्ध माता बोली, हे पुत्र, तुम मुझे अपने माता ही समान समझो और मेरे बगीचे में चलो, वहाँ पर फल का पेड़ है, वहाँ पर और कुछ फल खा लेना और अपने पुत्र पुत्री के लिए और पत्नी के लिए भी लेते जाना, क्योंकि आपके बेटे और पत्नी पूछेंगी कि हमारे लिए ननद ने क्या दिया है, तो आप क्या बताओगे। इसलिए जब तुम यह फल लेकर जाओगे और जब वह लोग पूछेंगे तो तुम यह फल दे देना। इस पर राहुल ने उसे वृद्ध माता के बगीचे में गए और भरपेट फल तोड़कर खाए और एक झोले में कुछ फल तोड़कर लाए। जब घर पहुँचे तो उसकी पत्नी और बेटी ने पूछी कि हमारे लिए बे बुआ ने क्या दिया है। इस पर राहुल ने अपने थैले पकड़ाते हुए पत्नी से बोला, यह लो, थैला में जो कुछ भी है ले जाओ। अंदर उसकी पत्नी जब थैला ले जाकर खोलती है तो उसमें से सोने और चांदी का फल थे। जब वह सोने का अनार होते हैं तोड़ती है तो उसमें से हीरे और जवाहरात निकलते हैं। यह देखकर उसकी पत्नी बहुत ही ज़्यादा खुश होती है और पति के पास में आकर बोलती है, पतिदेव, आप थैले में क्या लाए हो? इस पर राहुल बोलता है, जो कुछ भी है बच्चे को बांट दो। इस पर पत्नी बोलती है, आपको पता नहीं कि आपकी बहन ने आपके लिए क्या दिया है, आप एक बार घर चलकर देखिए। इस पर राहुल घर जाता है और देखता है तो वह भी चौंक जाता है और वह समझ जाता है कि यह चमत्कार अवश्य वह बूढ़ी माता ने ही किया है, जो कि माता लक्ष्मी जी थी। इसलिए राहुल मन ही मन माता लक्ष्मी को धन्यवाद देता है और प्रणाम करता है। श्री हरि नारायण बोलते हैं नारद मुनि से कि हे नारद, उसकी पत्नी माता लक्ष्मी की बहुत बड़ा भक्त थी और वह माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना करती थी, जिससे खुश होकर माता लक्ष्मी उन्हें धनवान बना दिया। दूसरे दिन राहुल उस घर उस धन से एक आलीशान मकान बनाता है।
और एक राजा बनकर उस महल पर राज करता है। उसके घर में नौकर चाकर अन्न का भंडार होता है। अब राहुल का गरीबी दूर हो गया था और वह एक राजा का जीवन जीने लगा था। कुछ दिन बाद राहुल की पत्नी राहुल से बोलती है, हे पतिदेव, अब सावन का महीना आने वाला है और इस सावन के महीने में सभी स्त्री अपने मायके जाती है, जो बहुत ही शुभ होता है। और आप भी दीदी को घर लाओ और उन्हें बुलाकर लाओ। बहुत दिन हो गया उनका जब से विवाह हुआ है तब से वह मायके नहीं आई है। पत्नी के कहने पर भाई एक बार फिर से बहन के घर जाता है और दरवाजे पर जाकर खड़ा हो जाता है। उस दिन भी उसकी जेठानी दरवाजे के बाहर आई थी और राहुल को देख कर के बहुत ही खुश हुई और चित्रा से जाकर बोली, चित्रा तेरा भाई आया है। इस पर चित्रा बोली, दीदी मेरा कोई भाई नहीं है और भिखमंगा मेरा भाई नहीं हो सकता। इस पर उसका गोतनी बोलती है, अरे वाह, इस बार भिखमंगा नहीं बनकर आया है, इस बार तो वह रथ पर आया है और उसके पीछे सेना खड़ी है, वह एकदम राजा बनकर आया है। चित्रा को यह बात झूठ लगा और इसलिए वह अब सबसे छुपती छुपाती भाई को झांक कर देखने लगी और इस बार वह बहुत ही खुश हुई और भाई को बहुत ही शान से अंदर लाई, भोजन कराया और भाई का हालचाल पूछी और यह भी पूछा, भाई आप इतने अमीर कैसे हो गए? भाई बोला, बहन यह समय की बात है, यह कभी कहा नहीं जा सकता कि माता लक्ष्मी कब प्रसन्न हो जाए। और भाई यह भी बोलता है बहन से कि बहन तू फटाफट तैयार हो जा, मैं तुझे लेने आया हूँ। बहन यह बात सुनकर जल्दी जल्दी तैयार होकर अपने पति और बच्चे के साथ में मायके चल देती है। मायके को देख करके वह चौंक जाती है और पूछती है, भाई तू तो एकदम राजा हो गया है, आलीशान महल हो गया, नौकर चाकर है, मैं तो बहुत खुश हूँ। इस पर भाई बहन को अंदर ले गया। उसकी भाभी देखकर ननद को बहुत खुश हुई और अपने पलकों पर अपने ननद को बैठा कर रखने लगी, क्योंकि वह जानती थी कि जो धन से हम लोग अमीर हुए हैं वह धन मेरे ननद ने ही दी है। ननद लगभग एक महीने तक अपने मायके रही और फिर जब जाने को हुई तो राहुल की पत्नी राहुल से बोली, अब तो आपकी बहन जा रही है, उनके लिए कोई अच्छा सा तोहफा ला कर दीजिए बाजार से। राहुल यह बात सुनकर बाजार जाता है और एक मोची से बोलता है, मोची भाई, आपने एक जूती बनाना है जो बोलने वाला हो। मोची बोलता है, जूता तो बना दूंगा लेकिन पैसा ज़्यादा लगेंगे। राहुल बोलता है, मैं आपको मुँह मांगा इनाम दूंगा। फिर मोची बोला, ठीक है। मैं इस पर राहुल बोलता है कि मुझे आठ बात तो बातें हैं जो जूती से बोलनी चाहिए, बहुत ही ज्ञान की बातें हैं और जिसने बूढ़ी औरत के रूप में माता लक्ष्मी जी ने ज्ञान दिया है। और राहुल उस बातों को बोलने लगा। पहली बात यह, कहीं मानवता की भूल होती है, अज्ञानता निर्धनता का मोह। दूसरी, समय भरोसे जो बैठा रहता है सदा गरीब बना रहता है, वह मनुष्य अपना काम बदलते नहीं तो इसका नसीब आलस में ही बीतता है। नंबर थ्री, जो मनुष्य सदा ही परिवर्तन कार्य करता है वह भी सदा निर्धन ही रहता है। नंबर चार, गरीबी से बड़ा कोई अभिशाप नहीं, इसीलिए ज्ञान को हासिल करके अज्ञान को दूर करो। नंबर पाँच, आप समय को दोष नहीं दो, मजबूत काम साधना में जीव और अपनी गरीबी दूर करो। नंबर छः, काम कभी कोई कार्य नहीं करता, नसीब सदा भाग्य भरोसे नहीं बैठता, वह मानव के द्वारा किए गए श्रम भरोसे बैठता है। नंबर सात, अज्ञानी पर सदा प्रेम करो, एक गरीब आदमी गरीब को बारंबार विजय करने वाला ही विजेता होता है। ज्ञान सदा हथियार का काम करता है। अब आठवां और अंतिम कदम की बात यह है कि पैसों की बाजार में बदल गई तहजीब, धन दौलत से जुड़े रहे रिश्ते हुए गरीब। राहुल बोला, यह आठ बातें बोलने वाला जुतिया बनाओ जिससे मेरी बहन को यह समझ में आ जाए और उनको अपनी गलती का एहसास हो जाए। भगवान श्री हरि नारायण नारद से बोलते हैं कि हे नारद, अब आप दुनिया वालों को यह सीख दे दीजिए ताकि वह अपने जीवन में कभी गरीबी ना हो। इस पर नारद मुनि बोलते हैं, हे प्रभु, मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आया, कृपया आप विस्तार से बताइए। इस पर भगवान श्री हरि बोलते हैं कि नारद, मैं विस्तार से बताता हूँ, आप ध्यान से सुनिए। फिर श्री हरि बोले कि हे नारद, पहला, जो व्यक्ति जूठे बर्तन को रसोई घर में रखता है और खाने पीने वाले अन्न को बर्बाद करता है, ऐसे व्यक्ति जल्द ही निर्धन हो जाते हैं। दूसरी बात कि जिस घर में स्त्रियों की सम्मान नहीं होता, स्त्रियों की इज्जत नहीं होती, उस घरों में देवी लक्ष्मी नहीं रुकती और वह व्यक्ति निर्धन हो जाता है। नंबर तीन, जो स्त्रियां सूर्योदय से पहले नहीं जागती और सूर्योदय के बाद झाड़ू बर्तन करती है, वह भी बहुत जल्द गरीब हो जाती है। नंबर चार, जिस घर में पैसे की कद्र नहीं होती, फिजूल खर्च होता है, ऐसे घरों में भी माता लक्ष्मी नहीं रुकती। नंबर पाँच, जिस लोगों के पास पैसे आने पर दूसरों को ठेस पहुंचाते हैं, दूसरों को नीचा दिखाते हैं, उस घरों को भी बर्बाद होते देर नहीं लगता। अब नंबर छः, जो लोग अपने कर्तव्यों को पूरा नहीं करते, अपने कार्यों को कल के भरोसे टाल देते हैं, वह लोग भी बर्बाद हो जाते हैं। अब नंबर सात, जिस घर में लोग अपने बड़ों को सम्मान नहीं देता, उनका इज्जत नहीं करते, उनसे कटु वचन बोलते हैं, उनके घरों में से माता लक्ष्मी चली जाती है। अब नंबर आठ, जो लोग अपने मेहमान को सत्कार नहीं करते, सम्मान नहीं देते, उनके घरों पर आए याचक लौट जाते हैं, उनको भी माता लक्ष्मी माफ़ नहीं करती। भगवान श्री हरि बोले कि हे नारद, यह आठ बातें इस कलयुग में मनुष्यों को गरीब बना देता है। और आगे भगवान बोलते हैं, हे नारद, जब राहुल मोची से जूते लेकर आता है और अपने, और अपने बहन को गिफ्ट करता है, और बहन जब अपने घर चली जाती है तो उसके घर में सास, ननद, देवर, देवरानी, जेठानी यह सभी पूछते हैं कि चित्रा बहन, तुम्हारा भाई तुम्हें क्या दिया है? इस पर चित्रा अपने भाई के दिए हुए सोने चांदी और हीरे की जूतियां दिखाती है तो वह सभी बोलती है कि अरे वाह, आपके भाई ने तो बहुत ही प्यारा जूतियां दिया है, इसे पहनकर दिखाओ। जैसे ही चित्रा उस जूती को पहनकर एक डेग रखती है तो जूती से आवाज़ आता है कि कहीं मानवता की भूल होती है, अज्ञानता निर्धनता का मुंह समय भरोसे जो बैठता रहता है सदा गरीब बना देता है। यह सभी आवाज़ें सुनकर बहुत दुखी हुई और अपने भाई के प्रति किए गए अन्याय का उनको जब एहसास होता है तब वह रोने लगती है और बोलती है, हे बहन, मुझे बहुत बड़ी भूल हो गई है। जब मेरा भाई आया था तब मैं उससे पानी तक भी नहीं पिलाया, और जब वह भाई अपने मुझे ज्ञान देने के लिए यह जुतियाँ बनवाई है, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मुझे अपने आप से नफरत हो गया है, अब मुझे जीने का कोई हक नहीं है। यह बात चित्रा की जेठानी जब सुनती है तो वह चित्रा को समझाते हुए बोली कि हे बहन, जो हुआ सो हुआ, अब भूल जाओ उसे, उस बात को, और आगे से ध्यान रहे कि कोई भी व्यक्ति जो गरीब हो, लाचार हो, उन पर हंसना नहीं चाहिए, उनको कष्ट नहीं देना चाहिए। दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना, और आप लोगों को किस प्रकार की कहानी चाहिए कमेंट में ये भी ज़रूर बताना। मैं आपके मनपसंद की कहानी लेकर ज़रूर आऊँगी।